देखो इस वीडियो के अंदर में हुंडाई इसके अलावा टोयटा और किया इनकी अपकमिंग 15 कारों के बार में डीटेल में बात करूंगा जिनको 2022 में इंडियन माकेट में लॉंच किया जाना है हालाकि इनमें से कुछ कारे ऐसी भी है जिनकी टेस्टिंग चल रही है और को अन्वील किया जा चुका है और इसके अंदर काफी बड़े अपडेट्स करें रहे है हालाकि इसका जो एकस्टरियर लूक है वो काफी ज़्यादा इंस्पायर है क्यूसों से जो की एक प्रीमियम एसे विकार है हुंड़ा के तरफ से आने वाली तो यहापर इसके अंदर हमें काफी नए चेंजस देखने को मिल जाएंगे क्रेटा के फेस्लिप मॉडल के अंदर के कुछ रिपोर्ट्स में यह भी मेंशन किया है कि हुंड़ा कंपणी क्रेटा फेस्लिप मॉडल को मिड ट्वैंटी टू तक इंडेट में लॉंच करेंगी और इसकी कीमत 10 लाग प पहने के अंदर रिवील करेंगी उसके बाद इसको लॉंच किया जाएगा वेन्यू फेस्लिप की कीमत साथ साथे साथ लग रुपई से शुरू हो सकती है बेस मॉडल की एक्ष्ण प्राइज हुंडा की जो थर्ड नंबर की कार आती है जिसको इंडियन मार्केट में बहु क्प्रिटली चेंज किया जाएगा और इसके इंटरेर में काफी एडवांस फीचर को इंक्लूड किया जाएगा इस अगार को हुंडाइ कंपनी अगले साथ के मीड़ के असपस लॉंच कर सकती है यानि जून या फिस जुलाइट ट्वैंटी टू तक नहीं वरना इंडिन म मैं तुने में लांच करेगी और ये कार कंपीट करेगी अल्टिका के साथ अल्टिगा के सेग्मे mayoría हुंडाइ आठ साधे आठ लाग रोपे से शुरू हो सकती है बेस मॉडल की एक शोरूम राइज वही जो फिफ्ट नमबर की कार आती है हुंड़ाई की दरब से जिसको अगले साल लॉंच किया जाना है वो है कोना का फेसलिप मॉडल हलाकि ये एक इलेक्ट्रिक यसीवी कार है इसके अंदर भी काफी कमाल के फीचर्स दिये जाते है और कोना का जो करन्ट मॉडल है वो सिंगल चार्ज में 452 किलोमेटर तक की रेंज दे देती है लेकिन जो फेसलिप मॉडल रहेगा उसकी रेंज थोड़ी सी इंप्रूब होगी तो वो एक सिंगल चार्ज में लगबग 500 किलोमेटर तक की रेंज दे सकती है ये एकस्पेक्टेड रेंज बताई जा रहे है हुंडाई कमपनी इसकार को अगले साल इंडेन माकेट में लाँच करेगी उसको हुंडाई कमपनी इंडेन माकेट में बहुत जल्दी लाँच करने बाले है लेकिन जो गलोबल माकेट में मॉडल बेचा जाता है उसके अंदर काफी अपडेट्स करे गए है इंटरियर में और उसका एकस्टेरियर लुक तो काफी सदा बढ़िया है तो यहाँ पर हमें next generation Tucson भी इंडेन माकेट में बहुत जल्दी देखने को मिल जाएगे जिसके अंदर काफी changes करे जाएगे इसको अगले साल के festive season के आसपास इंडेन माकेट में लाँच किया जाएगा और इसके कीमत 22 लाग रुपे से शुरू हो सकती है अगले साल इंडेन माकेट में लाँच किया जाना है लेकिन यहाँ पर important चीज़ के बार में बात कर ले थे नहीं तो कुछ लोग comment करेंगी कि Toyota इंडेन माकेट में किसी भी कार को लाँच नहीं करने वाली आपको बताना जाओंगा अगले साल Toyota Company कुछ कार को इंपोर्ट करेगी और लाँच करेगी और इसके अलावा मारती सुजगी की कुछ कारों को अपनी बाजिंग लगा कर इंडेन माकेट में लाँच करने वाली है तो यहाँ पर कुछ कारों को इंपोर्ट किया जाएगा और कुछ कारों को रेवाज वर्जिन के तौर पर इंडेन माकेट में लाँच किया जाएगा Toyota के तरफ से जो सबसे पहली कार आती है जिसको बहुत बाल स्पाइड किया जा जुका है वो है रेवफोर इसका इंतजार लोग बेसबरे से कर रहे है इसकार को गलोबल माकेट में बहुत ज़दा पसंद किया जाता है क्योंकि इसका जो एक्स्टरेलूक है काफी ज़दा कमाल का है और इसके अंदर काफी बढ़िया फीचर्स आफर करे जाते हैं इंटरियर में इसका इंजिन काफी ज़दा पावरफुल है इसको भी इंडियन माकेट में अगले एक दो महने के अंदर रिवील किया जाएगा उसके बाद इसको लॉंच किया जाएगा और इसकी कीमत 20 लाग रोपे के ऊपर ही रहेगी क्योंकि इसकार को इंडियन माकेट म इसको लॉंच करने वाली है लेकिन यह एक पिकप ट्रॉक होने वाले है इसको भी इंपोर्ट किया जाएगा लेकिन इसका एक्स्टर लुक काफी ज़दा कमाल का है यह पिकप तो परसनली मुझे बहुत ज़दा अच्छ लगी इसको 2022 के मेड़ के असपस इंडियन में लॉ सिर्फ लोगो चेंज करकर लाउंच किया जएगा इसके नहीं मिलेंगे इसका इंजिन एकस्टरेल लूक और इंटरेल फीचऱ् छी सेम रहेंगे सिर्फ लोगो चेंज और Toyota Company इसको इंडियन माकेट में लाँच करेगी और ये रिबैज वर्जन रहने वाला है इसकी कीमत 9-9 लाक रुपे से शुरू हो सकती है पेस मॉडल की एक्षोरम प्राइज वही Toyota की दरफ से आने वाली जो 4th नंबर की कार है वो है रूमियन Recently इसको South Africa में unveil किया जा चुका है इसके अंदर भी हमें कोई भी changes देखने को नहीं मिलेंगे इंटरियर में और एक्स्टरियर में सिर्फ लोगो चेंज होगा रूमियन के अंदर और ये अर्टिगा का रिबैज वर्जन रहने वाला है इसको भी अगले साल की mid case first Indian market में launch किया जागा और इसकी कीमत आठ साड़ी आठ लाग रूपे से शुरू हो सकती है बेस मॉडल की extra prize वही जो 5th नंबर और 6 नंबर की कारे आती है जो कि Toyota Company अगले साल Indian market में launch करेगी जिनको अभी दक अपडेट नहीं मिला है वह है अर्बन क्रूजर इसके अलावा ग्लैंजा हाला की अर्बन क्रूजर एक सब 4-meter सेग्मेंट वाली combat यसवी का है जो की ब्रेजा का रिबैज वर्जिन है इसके अलावा ग्लैंजा एक प्रीमेम हैजबेक कार है जो की बलेनों का रिबैज वर्जिन है इनके अंदर भी हमें अपडेट्स लेखने को मिल जाएंगे 2022 में तो यहां पर इन 6 कारों को Toyota Company अगले साल इंडिन मकेट में लाउंच करेगी हाला कि Toyota Company ने यह खुद कंफर्म किया है कि वह इंडिन मकेट में मैनेफेक्चरिंग नहीं करेगी इन में से कुछ कारों को इंपोर्ट किया जाएगा और कुछ कारे रिबैज वर्जिन रहने वाली है वहीं जो लास्ट कार कंपनी आती है वह किया 2022 में किया अपनी कुछ कारों को इंडिन मकेट में लाउंच करेगी जिन में से पहली कार नाएगी किया की करैन जो कि 6-sitter और 7-sitter MPV कर होने वाली है रिसेनली किया कंपनी ने इसको अन्यवील किया था इसके उपर और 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 वीडियो बनाये है और कंपरेजन वीडियो भी बनाये है वो आप जरूर देख सकते हैं इसके अंदर काफी कमाल के फीचर्स आफर करे जाए हैं इंटरेयर में और इसका एक्स्टरेयर लुक काफे ज़दा फ्रेश है इसको तो रिवील किया जा चुका है लेकिन इसकी सिर्प्राइजिंग आने बाकी है किया कमपनी इसकार को मार्च 2022 तक लाँच करेगी यनि इसकी जो कीमत रहेगी वो मार्च 2022 तक सामने निकल कर आ जाएंगी वहीं जो किया की सेकेंड नंबर की कार आती ही जिसको इंडिन मकेट में बहुत चल्दी लाँच किया जाएगा वह है Seltos का Facelip Model हाला कि Krata का Facelip Model आने वाला है तो definitely Seltos के अंदर भी हमें Facelip Model देखने को मिल जाएगा जिसके अंदर काफी changes करे जाएगे और recently इसको spired भी किया जा जुका है टस्किंग के दौरान कुछ images में स्क्रीन के उपर डिस्प्ले कर दूँगा कुछ रिपोर्ट्स में ये भी मेंशन किया है कि Krata Facelip Model के अंदर Ados Technology हमें देखने को मिल जाएगी जो कि Safety के साब से बहुत ज़्यादा ज़रूरी है तो यहाँ पर Seltos के अंदर भी किया कंपनी ये Safety Feature दे सकती है किया कंपनी इसकार को अगले साल Touch को launch कर सकती है जिसको Global Market में अल्रेडी बेचा जा रहा है इसके अलबा Seed Family वाली Exceed कार को भी Indian Market में launch किया जा सकता है या फिर Entry Level Hatchback कार Trio को भी Indian Market में launch किया जा सकता है यह तो आने वाला समय बताएगा जब इन कारों को Indian Market में launch किया जाएगा तो यह छोटा सा वीडियो था इसका Second Part वीडियो जल्दी आ जाएगा उसके अंदर में Mahindra की कारों को cover करूँगा Tata की कारों को cover करूँगा Jeep, Marthy, Suzuki, Incar Company की upcoming कारों को cover करूँगा तो उसके लिए आपको चनल को सब्स्ट्राइब करके bell notification को on रखना है यह वीडियो अपने सभी दोस्तों के साथ और परिवारों के साथ जरूर शेयर कीजिगा